किसान दोस्तों, जब हमारी धान की फसल 10 से 15 दिन की हो जाती है तो उस समय के बाद जो है हमारी धान के फसल में कल्ले निकलना चालू हो जाते हैं, यानी टेलरिंग शुरू हो जाती है और तेज़ी से विकास होना चालू हो जाता है। और इसी दौरान जो है हमारी धान की फसल में काफ़ी कीट आदि लग जाते हैं। तो हमको एक तरफ धान के विकास के तरफ ध्यान देना है, यानी उसमें कुछ ग्रोथ प्रमोटर या किसी पोषक तत्व की कमी है तो उनकी पूर्ति करना है, साथ में यूरिया का भी प्रयोग करने का समय यही उचित होता है। इसके साथ साथ जो कीट आदि लगते हैं उनसे बचाव करना भी हमको ज़रूरी होता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक पर बात कर रहे हैं। आप देख रहे हैं एस टी आर खेती और मैं हूं सतीश कुमार। यदि आप चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे जो भी हमारी वीडियो आए आप सबसे पहले देख सकें और आप अपनी फसल में इसका प्रयोग करके और समय पर लाभ ले सकें। तो चलिए दोस्तों, आपको यहाँ पर हम इस खेत को दिखा रहे हैं कि इसमें दीमक काफ़ी लग चुकी है और इसमें लगभग 10 से 12 दिन ही रोपाई के हुए हैं। दीमक का इतना ज़्यादा प्रकोप हो चुका है कि लगभग 10 से 15 प्रतिशत पौधे जो है ख़राब हो चुके हैं। तो इसके लिए ये किसान भाई जो हैं ये कुछ उर्वरकों का और कुछ चीज़ों का प्रयोग कर रहे हैं, इसकी जानकारी आपको दे रहे हैं। तो यदि आपकी फसल एक एकड़ है, यानी आपने धान एक एकड़ लगा रखा है, तो आपको 25 से 30 किलोग्राम यूरिया ले लेनी है और उस यूरिया में कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड चार परसेंट जी आर का जो दानेदार होता है उसको मिला लेना है। इसकी मात्रा आप 6 किलोग्राम ले सकते हैं, क्योंकि इसको यदि आप 6 किलोग्राम ही प्रयोग करते हैं तब भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दे देता है। अब कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड जो है इसमें यूरिया में आपको पहले अच्छी तरह मिला लेना है। इसके लिए आप थोड़ा हल्का पानी डाल सकते हैं जिससे अच्छी तरह मिल जाए, और इसके साथ साथ कुछ अन्य पोषक तत्वों को भी मिला लीजिए जिससे पौधे की ग्रोथ और विकास होना बाधित ना हो। तो जैसा कि आपको हमने बताया कि छः पैकेट लेने के बाद उसको अच्छी तरह आप यूरिया में मिला दीजिए। और इसके अतिरिक्त किसान भाइयों, यदि आपके धान की फसल में मैग्नीशियम की कमी दिखाई पड़ती है और मैग्नीशियम के साथ साथ आयरन की भी कमी दिखाई पड़ती है तो आप मैग्नीशियम सल्फेट की दो से तीन किलोग्राम मात्रा एक एकड़ के लिए प्रयोग कर सकते हैं। इसको भी आप साथ में मिला करके प्रयोग कर सकते हैं। और इसको मिलाने के बाद यदि आपके खेत में आयरन की कमी दिखाई पड़ती है तो आयरन की पूर्ति के लिए भी आप फेरस सल्फेट उन्नीस प्रतिशत की जो मात्रा होती है उसकी दो से तीन किलोग्राम मात्रा को लेकर के इसमें मिक्स कर सकते हैं। अब जो ये मिश्रण किसान दोस्तों तैयार हो गया है, इसको अच्छी तरह आपको मिला लेना है जिससे सभी जो तत्व हैं वो आपस में यूरिया के साथ अच्छी तरह मिल जाएं और बुआई करने के समय पूरे खेत में आसानी से बिखेरे जा सकें। तो जब अच्छी तरह ये सभी तत्व मिल जाएं, यानी ferrous sulphate, magnesium sulphate, cartap और यूरिया को अच्छी तरह आपको मिला करके तैयार कर लेना है। उसके बाद आप बुआई कर दें। बुआई करने में भी किसान दोस्तों कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना है कि यदि आपकी पर्याप्त नमी है तभी आप इसका प्रयोग करें, यदि पर्याप्त नमी नहीं है तो आप थोड़ा उसमें पानी भर दीजिए। पानी बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, इस प्रकार से पानी भरना है कि लगभग तीन से चार घंटे में पानी जो है खेत में ख़त्म हो जाना चाहिए। लगभग एक से दो सेंटीमीटर ही पानी भरना है और भरने के बाद सीधे इसकी बुआई कर देना है। अब जब आप बुआई कर देंगे तो इससे आपको फ़ायदा होगा। जो आप कार्टाप का प्रयोग किया है, इससे जो भी कीट आपके फसल में लगने वाले हैं या लग चुके हैं वो सभी के सभी नष्ट हो जाएंगे। ध्यान देना है कार्टाप आप आखिरी स्टेज में ही पूर्ति करें, क्योंकि इससे केचुए आदि जो लाभकारी कीट होते हैं वो भी मर जाते हैं। लेकिन जब आपको मजबूरी में प्रयोग ही करना है, यानी अन्य कोई कीटनाशक नहीं काम कर रहे हैं, तब इसका आप प्रयोग कर दें। और उसके बाद जो है आप ध्यान रखें कि इसमें पानी यदि पहले से नहीं भरा है तो बाद में भर सकते हैं, वैसे पहले से भरा है तो लगभग दो से तीन घंटे कम से कम पानी ज़रूर भरा रहना चाहिए और बाद में पर्याप्त नमी लगभग चौबीस से अड़तालीस घंटे घंटे तक बनी रहनी चाहिए। इस प्रकार से किसान दोस्तों जब आप प्रयोग कर देंगे तो नाइट्रोजन की, मैग्नीशियम की, आयरन की भी पूर्ति हो जाएगी और आप कार्टाप के द्वारा सभी कीटों को आसानी से अपनी फसल में लगने से बचा सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, जिससे अन्य किसान भी इसका प्रयोग करके लाभ ले सकें। इसी के साथ मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।